हेलो दोस्तों आइफोन 5S 5 6 के उपर है जहां पे के सब भी को एरर दिखाई देता है जबके फेस्बूक इंस्टा वगरा डाउनलोड करना होता है तो आज हम इसी के बारे में बात करेंगे के कैसे आप किसी भी हैंड सेट में चाहिए इस थर्टीन हो फोर्टीन हो जां फिफ जो भी हैंड सेट आपके पास है जैसे यह देखिए यह आईफोन 6 है अगर आप इसमें फेस्बूक वगरा डाउनलोड करना चाहते हैं जांप फिर इंस्टा को डाउनलोड करना चाहते हैं तो एरर आएगा यहां पे दिखाएगा आपको कि रिक्वायर्मेंट आई यॉस इसको फिक्स करने के लिए आप क्या करेंगे कि अपने ही किसी दोस्त का जा फैमिली मेंबर का एक और हैंड सेट लेंगे जो के 6 हो कम से कम जिसमें के आई यॉस 13 के ऊपर का कोई ना कोई वर्जन चल रहा हो तो उसको क्या करेंगे कि आप सेम आईडी जो आपकी 6 में सकते हैं जहां फिर आप अपने किसी फैमिली मेंबर का हैंड सेट वी ले सकते हैं तो अभी मैंने यह दिखाया आपको 6 है इधर जिसमें टॉण्लोड हो रहा है इसमें वैसे टॉनलोड नहीं हो गया और यह सेमन है सेमन में मैंने कह किया कि सेम ही एपल एडी को लोगिन कर घ्र रहीजा है वहां पे मैंने क्या कि talking on a start कर दिया तो जब assemble होना start हो गया तो उद intentar मैंने किया कि आइफूण 6 में भी Facebook को इंस्टॉल करना start करती है ठीक है क्याभक से mmi २हीं के क sı जा आपल की स्टार्टिंग से एपल की जितनी बी ड historians चल रही है वहां पर आप सेम एप्लिकेशन को एक्सेस कर सकते हैं चाहे वो Mac है चाहे वो MacBook है और जाह फिर iPad है जाह फिर चोटे से सोटा model भी है जैसे 4s है 5s है 6 है वहां तक भी आप क्या कर सकते हैं 6 Plus में भी आप किसी भी application को easily install कर सकते हैं तो जे एक बढ़िया method है तो आप इससे हर एक application को install करके use कर सकते हैं तो friends जे एक शोटी सी जानका रही थी जो कि आप सब भी user के साथ share करने चाहते थे क्योंकि जो भी आपको ऐसा error आता है तो आप क्या कर सकते हैं कि easily install कर सकते हैं किसी भी application को किसी भी handset में जिसमें के iOS से कोई भी version चल रहा हो तो friends वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा या एनियल को subscribe कीजिएगा बेल आइकन को दुबा का notification all पर होन कीजिएगा ओके thank you viewers